सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक शख्स एक महिला पत्रकार को रिपोर्टिंग के दौरान गलत तरीके से छूता नजर आ रहा है। इस वीडियो पर कई सोशल मीडिया यूजर्स ने नाराजगी भी व्यक्त की है। साथ ही ऐसा करने वाले शख्स के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई है। दरअसल ये वीडियो स्पेन के मैड्रिड का है और ये घटना बीते मंगलवार 12 सितंबर की है। अब खबर है कि वीडियो में महिला पत्रकार के साथ अभद्रता करने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। पत्रकार ईसा बेलारो चैनल क्वात्रो के लिए मैड्रिड में एक डकैती पर लाइव रिपोर्टिंग कर रही थी। तभी एक व्यक्ति उनके पास आया और उन्हें गलत तरीके से छूने लगा, जिससे वो असहज हो गई। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि ये शख्स कैसे पीछे से महिला के शरीर पर हाथ रखकर उसे पूछता है कि वो किस चैनल के लिए काम करती है। हालांकि इन सबके बीच भी महिला पत्रकार अपनी रिपोर्टिंग जारी रखती है, जिसे देख कार्यक्रम को स्टूडियो से होस्ट कर रहे होस्ट हैरान रह जाते हैं और आखिरकार वो ईसा से पूछते हैं कि क्या उस व्यक्ति ने आपके बट को छुआ है, जिस पर महिला पत्रकार असहज स्थिति में हाँ कहती हैं। इस बात पर एंकर भड़क जाता है और कहता है कि कृपया उस आदमी को मेरे सामने कैमरे पर लेकर आए। हालांकि इस वीडियो के वायरल होने के बाद मैड्रिड पुलिस ने उस आदमी को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन उस पर चार्ज क्या लगे हैं ये बात अभी सामने नहीं आई है।